Hello everyone, my name is Manish. मैं इस वीडियो पर बात करने वाला हूं बीएससी नर्सिंग काउंसलिंग 2023 के बारे में आपको बताने वाला हूं। 10 अगस्त से काउंसलिंग प्रक्रिया शुरू हो जाएंगे। कैसे काउंसलिंग अप्लाई करना है, क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगेंगे, कितनी सीटें हैं, ये सब चीज़ों के बारे में इस वीडियो पर देखेंगे। तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखें ताकि आपको सारी बातें स्पष्ट समझ में आ जाए। बीएससी नर्सिंग काउंसलिंग 10 अगस्त से शुरू हो रहे हैं। राउंड वाइज काउंसलिंग होगा। उसके बाद आपके जब सीट बच जाएंगे तो मॉपअप राउंड और स्टे राउंड का काउंसलिंग होगा। अधिकतर जो सीटें हैं वो पहले राउंड में ही भरे जाते हैं। जो सीट रिक्त हो जाते हैं उनके लिए सेकेंड राउंड, जब और रिक्त बचे रहते हैं तो उसके लिए मॉपअप राउंड, फिर स्टे राउंड का काउंसलिंग होता है। काउंसलिंग में क्या-क्या प्रक्रिया होती है इसके बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले आपको ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करना होगा काउंसलिंग के लिए। वन टाइम रहेगा, one online registration. Online registration होगा, कल से स्टार्ट हो जाएंगे, जिसमें आपके नाम, एड्रेस, आपके जो व्यापम्स के नंबर्स है, परसेंटाइज है, वहाँ पर सारी चीज़ें फिलअप होगा। उसके बाद आपके डॉ-, डॉक्यूमेंट लगेंगे। डॉक्यूमेंट जब दस्तावेजों का परीक्षण होगा, डॉक्यूमेंट जिसमें आपको टेंथ ट्वेल्थ के मार्कशीट होना ज़रूरी होगा। उसके बाद है आपका जाति, कास्ट सर्टिफिकेट बनाना बहुत ही ज़रूरी है। अगर कास्ट सर्टिफिकेट नहीं बनाएंगे तो आपको रिजर्वेशन का फ़ायदा नहीं मिलेगा। उसके बाद है डोमिकल सर्टिफिकेट। अभी तो मेन मेन आपको ये डॉक्यूमेंट लगेंगे, दसवीं का, बारहवीं का marksheet, caste certificate, domicile certificate. इसकी स्थायी होना ज़रूरी है, कास्ट सर्टिफिकेट आपका स्थायी हो। डोमिकल सर्टिफिकेट बना लेना है, यानी कि निवास प्रमाण पत्र बनाना है आपको। ये सब चीज़ें आपको तैयार रखना है। और भी आपके रहेंगे तो वो सारी चीज़ डॉक्यूमेंट में लिखा रहेगा। साथ में आपको सी जी डी एम ई की ऑफिशियल वेबसाइट पर और भी चेक कर लेना है कि कौन से डॉक्यूमेंट लगाने हैं, तो वहाँ पर आपको जानकारी मिल जाएगा। और भी जानकारी चाहिए तो आपको परमेश्वरी मैम वेबसाइट पर चले जाना है, वहाँ पर आपको भी जानकारी मिल जाएगा कौन-कौन से डॉक्यूमेंट कैसे करना है। तो चॉइस फिलिंग होगा, आपको कॉलेज को प्रेफरेंस देना पड़ेगा कि कौन-कौन से कॉलेज आप सेलेक्ट कर रहे हैं, वहाँ पर सेलेक्ट होने की पॉसिबिलिटीज़ क्या हो सकती है, इस वीडियो पर जानेंगे। तो अब बात करते हैं कि गवर्नमेंट कॉलेज कितने हैं। ये गर्ल्स के लिए होते हैं गवर्नमेंट बीएससी नर्सिंग।
आठ गवर्नमेंट कॉलेज है छत्तीसगढ़ में। टोटल सीटों की बात करें तो 480 सीटें हैं, आठ गवर्नमेंट कॉलेज मिलाकर टोटल। हर एक गवर्नमेंट कॉलेज में 60 सीटें होती है, जिसमें 60 सीट होती है। हर एक गवर्नमेंट कॉलेज की जो सीटों का मैट्रिक्स होता है वो 60 होता है। अब बात करते हैं कि कितना सीटें कि, किसके लिए रहेगा। एसटी के लिए यहाँ पर बत्तीस प्रतिशत रहेगा। बत्तीस प्रतिशत का आप साठ प्रतिशत निकाल सकते हैं, यानी कि साठ सीटों के अकॉर्डिंग। तो यहाँ से आपका ज़ीरो कट कर सकते हैं, यहाँ से हो जाएगा टू फाइव ज़ा टू थ्री ज़ा, तो यहाँ से आपका हो रहा है तीन दूनी छः और तीन तिया हो रहा है यहाँ पर नौ। पाँच से आप भाग दे देंगे इसको तो कितना आ जाएगा, अट्ठारह बच्चों का यहाँ पर सिलेक्शन होगा एसटी के लिए। तो यहाँ पर अट्ठारह पंचे नब्बे होता है, आप इसको फाइव से डिवाइड कर सकते हैं नाइन्टी सिक्स को, तो फाइव वन ज़ा फाइव, नाइनटीन बच्चों का यहाँ पर एसटी में सिलेक्शन होगा। उन्नीस बच्चों का हर गवर्नमेंट कॉलेज में सिलेक्शन होगा। कट ऑफ क्या हो सकती है इसके बारे में बात करते हैं, और कितना आरक्षण किसको मिलने वाला है। तो ओबीसी के लिए यहाँ पर चौदह प्रतिशत का आरक्षण रहेगा, एससी के लिए रहेगा बारह प्रतिशत का आरक्षण रहेगा। फिर बाकी आपके जनरल कैटेगरी के लिए बच गए हैं यहाँ पर बयालीस प्रतिशत की आरक्षण रहेगा। तो यहाँ पर आठ गवर्नमेंट कॉलेज है, आपको कम अंक पर भी गवर्नमेंट कॉलेज मिल सकते हैं। इसमें आपको थोड़ा सा प्लानिंग आपको ध्यान में रखना है कि किस तरह से हम काउंसलिंग में अप्लाई कर सकते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं कि जो सबसे ज़्यादा गवर्नमेंट कॉलेज में जो बच्चे एडमिशन लेना चाहते हैं वो है रायपुर, बीएससी नर्सिंग रायपुर। फिर आपका दुर्ग में आता है, सेकंड नंबर पर दुर्ग पर एडमिशन लेना चाहेंगे। फिर तीसरे नंबर पर आता है आपका बिलासपुर। प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग बिलासपुर सेकंड हो सकता है, दुर्ग आपके तीसरे नंबर पर हो सकता है। फिर चौथे नंबर पर राजनांदगांव। तो इधर की सीटें को ज़्यादा प्रेफरेंस देते हैं कि इनके कट ऑफ ज़्यादा रहेंगे। चारों कॉलेजों का जो कट ऑफ रहता है वो बहुत ही ज़्यादा रहने वाला है राउंड वन के लिए। सबसे जो मैक्सिमम सीट आकर करेंगे वो रायपुर में होगा, दुर्ग में होगा, बिलासपुर में होगा और राजनांदगांव में देखने को मिलेगा। बाकी जो बच गए हैं आपके पाँचवें नंबर पर आता है आपका रायगढ़, जहाँ पर एडमिशन लेना चाहते हैं रायगढ़।
फिर आपका जगदलपुर, जगदलपुर हो गया आपके। फिर आपके आता है सुधा देवी कबीरधाम, कबीर धाम। तो यहाँ पर ये कुछ गवर्नमेंट कॉलेज है जहाँ पर आप एडमिशन ले सकते हैं। यहाँ पर की जो पॉसिबिलिटीज़ रहती है वो कम रहती है, कट ऑफ रैंक कम रहेगा, वो भी डिपेंड करेगा नंबर ऑफ सीटों पर। अगर पता चल रहा है कि यहाँ पर है उन बच्चों ने फॉर्म भरे हैं जिनके नंबर्स ज़्यादा हैं तो उनको वहाँ पर अलॉटमेंट मिल जाएगा, लेकिन संभवतः ये बहुत ही कम देखने को मिलता है। तो आपको ट्राई करना है, कैसे प्रेफरेंस देना है इसके बारे में देखेंगे। तो आप लोगों का जो कट ऑफ रहेगा राउंड वन के लिए, फर्स्ट राउंड काउंसलिंग में क्या रहेगा, जनरल का क्या हो सकता है। चार शहरों की बात करूं यहाँ पर रायपुर, दुर्ग, बिलासपुर और राजनांदगांव का यहाँ पर कट ऑफ रहेगा। ये आपका जाएगा पचपन प्लस स्कोर पर आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा राउंड वन पर। फिर आपका बात करते हैं ओबीसी के लिए, तो ओबीसी के लिए यहाँ पर जाएगा आपका पचास प्लस पर गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा। पचास से ज़्यादा स्कोर है तब जाकर आपको राउंड वन पर रायपुर, दुर्ग, बिलासपुर पर आपको मिल जाएगा, तो वह पचास प्लस रहेगा। एसटी की बात करें, एसटी कैंडिडेट की बात करते हैं यहाँ पर, तो एसटी के लिए जो अभी कट ऑफ अनुमान लग रहा है वो चालीस प्लस पर जा रहा है। फर्स्ट राउंड के लिए चालीस जाएगा। फिर आपका एससी के लिए जाएगा यहाँ पर पैंतालीस प्लस का स्कोर सेफ रहेगा राउंड वन के लिए। सबसे जो ज़्यादा सीटें मिलेगी वो उन्नीस सीटें भरा जाएगा। उन्नीस सीटों में भी तीन राउंड काउंसलिंग में ये सारी सीटें भरा जाएगा गवर्नमेंट कॉलेज पर उन्नीस सीटें। तो इस तरह से आपको प्रेफरेंस रखना है राउंड वन के लिए। अगर किसी का स्कोर है, सपोज के लिए मैं मान के चलता हूँ कि किसी ने अगर पचास स्कोर किया है, सपोज सपोज किसी का अगर पचास स्कोर आया है, वो चाहते हैं कि रायपुर, दुर्ग, बिलासपुर में उनका एडमिशन हो जाए, पचास नंबर है और जनरल कैंडिडेट है, तो उसको करना क्या है, फर्स्ट प्रेफरेंसिंग में उसको अप्लाई करना है। यहाँ पर वो अपना ऑप्शन दुर्ग पर रखे पहला ऑप्शन पर, दूसरे ऑप्शन पर, पर रायपुर को डाल दे, तीसरे ऑप्शन पर डाल देना है बिलासपुर। ये प्रेफरेंस आप बदल सकते हैं। फिर चौथे ऑप्शन पर लगता है कि यहाँ पर हाँ मुझे जाना चाहिए, सेफ जोन है, तो यहाँ पर आप राजनांदगांव को दे सकते हो।
ठीक है, सपोज जनरल की बात करूं, राजनांदगांव को ऑप्शन में ले सकते हैं। पाँचवा और वो आप प्रेफरेंस दे सकते हो आप कबीरधाम का, यहाँ पर हमेशा कट ऑफ रैंक कम रहता है, कबीरधाम। तो इस तरह से आप प्रेफरेंस बना सकते हैं। जिनको अगर प्राइवेट कॉलेज सिलेक्शन नहीं लेना है तो इसी तरह से आप अपना प्रेफरेंस को तैयार करके रखेंगे। मैंने अभी दुर्ग डाला है तो आपको ऑप्शन में भी प्लान को चेंज करना है, इसी के ऊपर ही आपको करना है। किसी को कबीरधाम फर्स्ट प्रेफरेंस देना है, किसी को बिलासपुर पहले प्रेफरेंस पर रखना है, रायपुर फर्स्ट प्रेफरेंस पर ना रखे, हमेशा सेकंड पोजीशन पर रखे जिसका स्कोर कम है, तो वो आपको ध्यान में रखना है। हो सकता है कि वहाँ पर आपकी पॉसिबिलिटी बढ़ जाए। तो इस तरह से आपको प्रेफरेंसिंग करना है। और जिनके अच्छे स्कोर है, जिसका अच्छा है कि ऑप्शन है हो पाएगा, तो वहाँ पर आपको रायपुर को फर्स्ट प्रेफरेंस देना है, अन्यथा आपको दूसरे और तीसरे प्रेफरेंस पर रायपुर को रखना है। इस तरह से आपको प्रेफरेंस करना है। क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगे हैं वो तो आपको बता दिए हैं। यहाँ पर बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं आपके जो सिलेक्शन होते हैं। आपके फर्स्ट राउंड पर 45 पर भी आपको एडमिशन मिल सकता है। अगर 45 ओबीसी है, सपोज़ उसने राजनांदगांव को फर्स्ट प्रेफरेंस दिया, सपोज़ मैं समझा रहा हूँ आपको, राजनांदगांव को उन्होंने प्रेफरेंस किया, 45 नंबर ओबीसी है, किसी और कैंडिडेट ने वहाँ पर अप्लाई नहीं किया है, यानी कि जो हाईएस्ट मार्किंग है वहाँ पर जो कट ऑफ जा रहा है वो 45 के आसपास ही जा रहा है, 45-40 के बीच लाई कर रही है, तो उस स्थिति पर 45 नंबर वाले का भी वहाँ पर एडमिशन हो जाएगा, क्योंकि वहाँ पर किसी और ने उतने नंबर्स नहीं लाए हैं, तो उस कंडीशन पर आपको एडमिशन मिल जाएगा। इस तरह से आपको ध्यान में रखना है आपकी प्रेफरेंसिंग, क्योंकि हर बच्चा एक जगह से ट्राई नहीं कर सकता है, चाहे वो उसके सपोज की बात करता हूँ मैं, मैं 60 स्कोर लाया हूँ, 60 स्कोर आया, सपोज जनरल कैंडिडेट है, जनरल कैटेगरी, जनरल कैटेगरी का है, ये सिटी बिलोंग करती है जगदलपुर से, ये बिलोंग करती है जगदलपुर से, 60 नंबर आया है। अब इनके घर वाले इनको ट्रैवल नहीं करना चाहते, इनको रायपुर नहीं भेजना चाहते, ना तो इनको बिलासपुर भेजना चाहते, ना तो जगदलपुर, ना तो इसको और आसपास के एरिया, इनको सिर्फ करना है जगदलपुर से। अब ये जनरल कैंडिडेट है, इसका तो सारे जगह पर सिलेक्शन हो सकता है, बट इनकी फैमिली अलाउ नहीं करती है कि इनको कहीं और नहीं भेजना, सिर्फ जगदलपुर में कराना है। तो इस स्थिति पर जो 60 नंबर वाला है वो जगदलपुर में ही एडमिशन ले लेगा।
तो ये चीज़ें आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। हर की जो साइकोलॉजी होती है, फैमिली कंडीशन होता है, वो अलग-अलग डिपेंड होता है, तो इस वजह से सीटें आपको मिल जाता है। अदरवाइज़ जैसे कि ये 60 का जनरल कैंडिडेट है, इसको रायपुर में भी ऑप्शन था, लेकिन इसकी फैमिली अलाउ ही नहीं कर रही इनको रायपुर आने के लिए। सपोज एग्जाम्पल के रूप में बता रहा हूँ। तो आपको काउंसलिंग में ये बातें आपको ध्यान में रखना है। शुरू से लेकर अंत तक वीडियो देखो ताकि चीज़ें आपको समझ में आ जाएगा किस तरह से आपको काउंसलिंग अप्लाई करना है। अब वैसे ही आपको करना है, चीज़ों को ध्यान में रखना है, अगले की साइकोलॉजी को समझना है, अगला क्या प्रेफरेंस दे सकता है। किसी ने अगर मान लो अगर 50 स्कोर किया है, मात्र उन्होंने अप्लाई किया है, फर्स्ट नंबर पर उन्होंने दे दिया, दुर्ग दे दिया, 50 नंबर है, एससी कैंडिडेट है, दुर्ग आ गया, बिलासपुर आ गया, इस तरह से उन्होंने प्रेफरेंस बनाया, ठीक है, बिलासपुर आ गया आपका और रायपुर आ गया, ठीक है। अब एससी कैंडिडेट है, ना तो उनका दुर्ग में सिलेक्शन हुआ ना तो बिलासपुर में। हो सकता है कि एससी कैंडिडेट का रायपुर में कोई इस नंबर के आसपास कोई आया ना हो तो उसको रायपुर आपका सेलेक्ट हो जाएगा। तो ये भी आपका पॉसिबिलिटीज़ है। तो पॉसिबिलिटीज़ के ऊपर भी आपको ध्यान देना है, अगले की साइकोलॉजी को समझना है, वो कहाँ पर प्रेफरेंस कर सकते हैं। लेकिन अधिकतर होता है ये साइको का ही गेम होता है कि वो क्या चॉइस करता है, उनका चॉइस क्या है, उनकी फैमिली बैकग्राउंड क्या है, ये सब चीज़ों भी मैटर करता है। Thanks for watching video, subscribe the channel, thank you so much. Join the WhatsApp group for counselling updation and requirement. Thank you so much.